इस भागदौड़ की ज़िंदगी में किसी भी इंसान के पास इतनी फुर्सत नहीं है कि वो अपनों के पास 10 मिनट बैठ करके अपनी सुख दुख की बातें कर सके या फिर अपने आप को एंटरटेन कर सके। इंसान अपने काम में इतना काफ़ी व्यस्त हो चुका है कि जब भी वो अपने काम से हार थक जाता है तो फिर अपने आप को एंटरटेन करने के लिए सोशल मीडिया का सहारा लेता है और इसी सोशल मीडिया पे जा कर के अपने आप को फिर से रिफ्रेश भी कर लेता है। मतलब आज के डेट में सोशल मीडिया एक बहुत ही खूबसूरत प्लेटफॉर्म बन चुका है जहां पे अक्सर लोग जा कर के और अपने आप को एंटरटेन करते हैं। पर आज की कहानी में इस्तेमाल तो किया जाता है इसी सोशल मीडिया का, पर एंटरटेन के लिए नहीं, एक साजिश के तहत। और इसी एक साजिश के तहत एक महिला को हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया से हटा दिया जाता है। पर जब इस केस का खुलासा होता है और लोगों के सामने जाता है तो लोग इसे जान करके हर कोई हैरान व परेशान हो जाता है। वाकई में दोस्तों, आज की जो कहानी है ये आपको भी सोचने और समझने पे मजबूर कर देगी। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूँ, दरअसल ये घटना है महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र की Navimumbai का panvel इलाका, जो कि काफ़ी पॉश एरिया है, काफ़ी भीड़ भाड़ होता है। इसी panvel का एक थाना पड़ता है खंडेश्वर। बात कर रहा हूँ मैं 15 सितंबर 2022 को। खंडेश्वर थाने इलाका का ही रहने वाला देवव्रत सिंह, जिसकी उम्र है लगभग 34 साल, उसकी पत्नी प्रियंका रावत जिसकी उम्र है लगभग 31 साल। प्रियंका रावत जो कि एक डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव है और उसका पति देवव्रत सिंह एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करता है। दोनों अपने अपने जगह पे बेहतर तरीके से पोस्टेड है, दोनों पैसे भी कमा रहे हैं, लाइफ भी इनकी बेहतर तरह से सेटल है, बड़ी खुशहाल तरीके से अपनी ज़िंदगी भी जी रहे थे। लेकिन 15 सितंबर 2022 को प्रियंका रावत जब अपना ड्यूटी निकलती है, panvel के माध्यम से अपने गाड़ी को पकड़ने के लिए जाती है कि अचानक वहां पे 3 बाइक सवार व्यक्ति आते हैं और प्रियंका रावत के गले पे किसी तेज़धार हथियार से वार कर देते हैं और वार इतने सटीक तरीके से करते हैं कि प्रियंका रावत की घटनास्थल पे ही मौत हो जाती है। इतना पॉश इलाका होने के बावजूद भी जब लोग प्रियंका रावत की इस हालत में देखते हैं, देखने के बाद हर कोई खौफजदा हो जाता है। इसकी तुरंत खबर ही खंडेश्वर पुलिस को दी जाती है। पुलिस तुरंत आती है, प्रियंका रावत की बॉडी को अपने कब्जे में लेकर के पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है और फिर इस केस की छानबीन करना शुरू करती है। पुलिस के लिए सबसे पहले ये ज़रूरी होता है कि ये महिला कौन है। जब तक इसकी पहचान ना हो तब तक पुलिस को कातिलों तक पहुंच पाना बड़ा ही मुश्किल था। लेकिन प्रियंका रावत की पहचान करना पुलिस वालों के लिए भी कोई बड़ा चैलेंज नहीं होता है, क्योंकि प्रियंका रावत के बैग से उसकी आईडी और उसका मोबाइल मिल जाता है, जिससे पुलिस वालों को तुरंत पता चल जाता है कि प्रियंका रावत panvel के इलाके में ही रहने वाली थी।
पुलिस तुरंत ही प्रियंका रावत के पति देवव्रत सिंह की इसके बारे में खबर देती है। देवव्रत थाने पहुंचता है। जब अपनी पत्नी को इस हालत में देखता है वो फूट फूट करके रोने लगता है और पुलिस वालों से सिर्फ एक ही सवाल करता है कि आखिरकार इसके साथ में ऐसी घटना किसने किया है। पुलिस भी यही सब जानने के लिए उसके पति से पूछताछ करती है तो उसका पति कहता है कि साहब, हम अपने अपने कामों में इतना व्यस्त हैं कि हम एक दूसरे के बारे में इतना कुछ काफ़ी इंटरनली चीज़ नहीं जानते हैं, लेकिन इतना ज़रूर जानता हूँ कि हम दोनों की किसी से कोई भी दुश्मनी नहीं है और ना ही हमने किसी से कोई कर्ज भी लिया है जिसकी एवज़ में आकर के कोई मेरी पत्नी के साथ में इस तरह की वारदात कर सकता है। पुलिस के सामने भी एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है कि आखिरकार प्रियंका रावत की हत्या करी किसने है। पुलिस जब प्रियंका रावत के मोबाइल का CDR निकालती है कि शायद उससे कुछ पता चल जाए, लेकिन बदकिस्मती से प्रियंका रावत के मोबाइल से भी, उसके CDR से भी पुलिस वालों के हाथ में कोई भी सबूत नहीं मिलता है। पुलिस अब इस केस की छानबीन बड़ी गहराई से करना शुरू करती है। पुलिस बार बार उसके पति देवव्रत सिंह को अपने थाने पर बुलाती है और उसे पूछताछ करती है, लेकिन देवव्रत सिंह जब भी पुलिस थाने में जाता है और पुलिस वालों के सवालों का जवाब देता है, हर बार कुछ अलग अंदाज में जवाब देता है। और पुलिस के सामने जब भी देवव्रत सिंह जवाब देता है तो पुलिस वालों के देवव्रत सिंह के चेहरे से और उसकी बातों से साफ झलक आता है कि देवव्रत सिंह सब कुछ झूठ बोल रहा है। पुलिस वालों को उसके पति के ऊपर ही, देवव्रत के ऊपर ही शक चला जाता है, लेकिन पुलिस वालों के पास ऐसी कोई भी सबूत नहीं है जिसके एवज में देवव्रत सिंह को अपनी कस्टडी में ले और उससे पूछताछ करें। फिर पुलिस वालों ने देवव्रत सिंह के बारे में जानकारी इकट्ठा करना शुरू कर दिया और सबसे पहले देवव्रत सिंह के मोबाइल का CDR निकाली, शायद उससे कुछ पता चले। उसमें कुछ पुलिस वालों को खास तो नहीं मिलता है, लेकिन एक नंबर होता है जिस पे देवव्रत सिंह लगातार कुछ दिनों से बातचीत कर रहा था। और जब उस नंबर की डिटेल्स निकाला जाता है तो पता चलता है कि वो नंबर किसी निकिता माटकर के नाम पर रजिस्टर्ड है और निकिता माटकर कोई और नहीं बल्कि देवव्रत सिंह की पड़ोसी थी, जो कि पेशे से एक प्राइवेट स्कूल में टीचर थी, प्राइवेट स्कूल में पढ़ाती है। पुलिस वाले जब देवव्रत सिंह के आस पड़ोस वालों से पूछताछ करती है तो आस पड़ोस के लोग कहते हैं कि निकिता माटकर अक्सर देवव्रत सिंह प्रियंका के घर आते जाते रहती थी, काफ़ी बेहतर एक पड़ोसी है जो लोगों से काफ़ी हद तक मिलजुल के रहती है। लेकिन पुलिस वालों को न जाने क्यों देवव्रत सिंह और निकिता माटकर के ऊपर शक चला जाता है। इंटरनल ही पुलिस वाले निकिता माटकर के मोबाइल का भी डिटेल्स खंगालना शुरू करती है। निकिता माटकर के मोबाइल के CDR से पुलिस वालों को कोई सबूत तो नहीं मिलता है, कोई ऐसा संदिग्ध नंबर भी नहीं मिलता है, लेकिन पुलिस वाले जब निकिता माटकर के सोशल मीडिया को खंगालना शुरू करती है तो एक बड़ा ही चौंकाने वाला खुलासा होता है। दरअसल निकिता माटकर पिछले 2 महीनों से अपने गूगल से सोशल मीडिया के माध्यम से अक्सर उस पर सर्च किया करती थी हिस्ट्री शूटर के बारे में। पुलिस को समझ में नहीं आता है कि आखिरकार निकिता माटकर हिस्ट्री शूटर की तलाशी क्यों कर रही है। जब पुलिस वाले देवव्रत सिंह के अकाउंट को खंगालना शुरू करते हैं तो उसे अकाउंट में भी एक संदिग्ध अकाउंट नंबर मिलता है जिस पे देवव्रत सिंह ने फिलहाल ही 2 लाख रुपये ट्रांजैक्शन किया था।
अब पुलिस को थोड़ा नहीं बल्कि काफ़ी हद तक इन दोनों के ऊपर शक चला जाता है और इसी सबूत के आधार पर देवव्रत सिंह और निकिता माटकर को अपने कस्टडी में ले लेती है और फिर इनसे सख्ती से पूछताछ करती है। जब पुलिस इनसे सख्ती से पूछताछ करती है तो आखिरकार ये दोनों पुलिस के सामने अपने घुटने टेक देते हैं और फिर अपनी जुर्म कबूल कर लेते हैं। लेकिन जब इसकी पूरी कहानी बताते हैं तो पुलिस वाले भी सुन करके चौंक से जाते हैं। देवव्रत बताता है कि निकिता माटकर उनके पड़ोस में साल 2020 में रहने के लिए आई थी और जब से वो रह रही थी तब से अक्सर इन दोनों के घर भी आया जाया करती थी, जिस वजह से देवव्रत सिंह और उसकी पत्नी प्रियंका रावत से भी अच्छी खासी बातें होती थी। लेकिन इसी साल के स्टार्टिंग में देवव्रत सिंह और निकिता माटकर दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते हैं, लव अफेयर शुरू हो जाता है और दोनों एक दूसरे से इतने काफ़ी सीरियस हो जाते हैं कि आखिरकार देवव्रत ने अपनी पत्नी प्रियंका रावत से छुप छुपा करके और जा करके निकिता माटकर से मंदिर में शादी कर लिया। लेकिन एक दिन प्रियंका रावत को इस बात की खबर चल जाती है कि उसके पति ने निकिता माटकर से शादी कर लिया है। इस बात से प्रियंका रावत काफ़ी खफा हो जाती है और अपने पति को काफ़ी टॉर्चर देती है, उसे समझाने की कोशिश करती है कि किसी भी कीमत पे निकिता माटकर को छोड़ दे। लेकिन देवव्रत सिंह और निकिता माटकर दोनों एक दूसरे के प्रति इतना काफ़ी सीरियस हो चुके थे कि दोनों किसी भी कीमत पे एक दूसरे से अलग नहीं हो सकते थे। इधर प्रियंका रावत अब बार बार इन दोनों के बीच के रास्ते का रोड़ा बन रही थी। इस बात से लेकर के अब इन दोनों को लग रहा था कि प्रियंका रावत को रहते हुए अब हम दोनों कभी भी एक नहीं हो सकते हैं। इसीलिए इन दोनों ने मिल करके एक षड्यंत्र बनाया और इस षड्यंत्र के तहत प्रियंका रावत को हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया से हटाने का तय किया गया, जिसमें देवव्रत सिंह और निकिता माटकर ने मिल करके 3 सुपारी किलर सोशल मीडिया के माध्यम से हायर किया और इन तीनों को 5 लाख रुपए में इस काम करने का तय भी किया गया। लेकिन इस काम को करने के लिए देवव्रत सिंह पहले ही अपने अकाउंट से 2 लाख रुपए उन तीनों सुपारी किलरों को दे दिया था और बाकी के 3 लाख रुपया काम होने के बाद कैश में दिया था। जो तीनों सुपारी किलर थे वो तीनों के तीनों ही पनवेल के ही रहने वाले थे, जिन्हें इन्होंने सोशल मीडिया के सहारे से सर्च करके और बाहर निकाला था। वाकई में जब ये पूरी कहानी पुलिस वालों को बताते हैं तो पुलिस वाले भी सन्न रह जाते हैं। इन्हीं के तहरीर पे पुलिस वाले भी उन तीनों सुपारी किलर को भी अपने कस्टडी में लेती है। फिलहाल पुलिस ने देवव्रत सिंह, निकिता माटकर और तीनों सुपारी किलर को अपने हिरासत में ले लिया है। उनके ऊपर गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज करके जेल भी भेज दिया है। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान नहीं करना है, किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाना है। बस आपको बताना है, आप जहां भी रहे सुरक्षित रहें और अपनों का ख्याल रखें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।